अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो लेकिन आपको पता नहीं है कि इसकी शुरुआत कैसे करें, कैसे Demat account खोलते हैं, कैसे trading account खोलते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए। इस वीडियो में आपको डिटेल में बताया जाएगा कि कैसे Demat account खोलना है, कैसे trading account खोलना है, कैसे स्टॉक्स बाय करने हैं, कैसे ipo, जैसे कोई कंपनी नहीं आती उसके ipo इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग में कैसे पार्टिसिपेट करना है, कैसे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना है, कैसे सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट करना है, इक्विटी ट्रेडेड फंड्स होते हैं उसमें, बॉन्ड्स में, हर एक चीज़ में कैसे इन्वेस्टमेंट करना है, इस वीडियो में आपको डिटेल में लाइव बताया जाएगा। बिल्कुल थ्योरी नहीं होगी, बिल्कुल लाइव आपको बताया जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद like a professional trader investor आपको हर एक चीज़, हर एक इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्टमेंट करना आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है सुनील कुमार और स्वागत है आपका इस चैनल पर। इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं how to invest in share market. Detailed video होगा, जैसे कि मैंने बताया stocks, IPO, ETF, bond, sovereign gold bonds, हर एक चीज़ में आपको इन्वेस्टमेंट करना आ जाएगा ये वीडियो को देखने के बाद। आपकी जानकारी के लिए ये हमारी ट्रेडिंग सीरीज का, बिगनर ट्रेडिंग सीरीज का सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको बता दिया था कि कैसे इन्वेस्टमेंट करना है स्टॉक मार्केट में। उसमें मैंने बेसिकली आपको बताया कि स्टॉक्स में कैसे इन्वेस्टमेंट करना है, हर एक तरह के स्टॉक, कोई भी स्टॉक हो कैसे इन्वेस्टमेंट करना है, वो वीडियो हमारा पहला वीडियो था। और इस वीडियो, उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ये एक फाइव, फोर या फाइव ट्रेडिंग सीरीज का, इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग सीरीज का वीडियो होगा, जिसमें छः, पाँच या छः वीडियो आपको मिलेंगे। पहले वीडियो में मैंने आपको बेसिकली बता दिया, अभी ये सेकंड डिटेल्ड वीडियो है सिर्फ इन्वेस्टर्स के लिए, जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। हर एक चीज़, म्यूचुअल फंड, बॉन्ड्स, हर एक चीज़ के बारे में इस वीडियो में आपके साथ डिस्कशन की जाएगी कि कैसे बताना है। मैं आपको लाइव मोबाइल पे, लाइव एप्लीकेशन पे हर एक चीज़ करके दिखाऊंगा, जिससे कि आपको किसी भी तरह का डाउट ना रहे। ये वीडियो डिटेल्ड होगा, आपको अच्छी तरह सब कुछ समझ आ जाएगा कि कैसे इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है, शेयर मार्केट में। अक्सर ये हमारे लोगों में ये कन्फ्यूजन होता है कि Demat account कैसे खोलना है, trading account कैसे खोलना है। एक बार मैंने पैसे ऐड कर दिए तो वो पैसे मेरे ही हैं या मेरे चोरी भी हो सकते हैं। मान लीजिए कल को मैंने प्रॉफिट बुक करना है, शेयर को सेल करना है, वो कैसे करूँगा, सेल करके जो पैसे आएंगे वो मैं बैंक अकाउंट में कैसे डालूंगा। हर एक चीज़ का क्वेश्चन आपको लाइव एग्जाम्पल के द्वारा पता चल जाएगा और आपका कॉन्फिडेंस पूरा बिल्ड हो जाएगा। किसी भी तरह के डाउट होंगे तो वो निकल जाएंगे आपके दिमाग से।
थर्ड वीडियो आएगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि ट्रेडिंग कैसे करनी है, इंट्राडे ट्रेडिंग या स्विंग ट्रेडिंग, ट्रेडिंग के अलग अलग स्टाइल्स होते हैं वो कैसे करना है। देखिए इन्वेस्टमेंट क्या होता है कि आज बाय किया, थोड़ी देर बाद दस साल बाद पाँच साल बाद हमने एग्जिट करना है, सेल करके प्रॉफिट अर्न करना है। ट्रेडिंग क्या होता है, इंट्राडे ट्रेडिंग क्या होता है, आज ही ट्रेड करना है, आज सुबह ट्रेड लिया, शाम को जो भी प्रॉफिट लॉस हुआ उसको बुक कर लेना है, ठीक है। इसी तरह डिफरेंट ट्रेडिंग स्टाइल्स होते हैं। स्विंग ट्रेडिंग होती है कि आज लिया, दस पंद्रह दिन बाद एग्जिट करना है। सारे वो थर्ड थर्ड वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा, ठीक है। और फोर्थ वीडियो भी होगा जिसमें आपको ट्रेडिंग स्ट्रेटजी मैं आपको बताऊंगा, इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड भी और ट्रेडिंग से रिलेटेड भी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो हम शुरू करते हैं और आज मैं आपको बताता हूं कि इन्वेस्टमेंट डिटेल में कैसे करना है, ठीक है। सो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट करना चाहूँगा बिल्कुल बेसिक से। देखिए जो मैंने बताया कि हमारा पहला पार्ट है उसमें भी मैंने सेम डिस्कशन किया था, शायद कुछ लोगों ने वो पहला वीडियो नहीं देखा होगा, इसीलिए मैं बिल्कुल बेसिक से शुरू करने वाला हूँ, जिस जो कि स्टार्ट होता है कि सबसे पहले हमने Demat account कहाँ पे ओपन करना है, trading account कहाँ पे ओपन करना है। जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कशन की थी कि जब मैंने अपनी ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट शुरू की थी तो छः सात महीने मुझे पता ही नहीं चला कि स्टार्ट कैसे करूँ, कहाँ पे trading account खोलूँ, कहाँ पे Demat account खोलूँ। यूट्यूब पे वीडियो देखते थे, आर्टिकल्स पढ़ते थे, वहाँ पे बहुत ज़्यादा ना कन्फ्यूजन क्रिएट कर देते थे कि डीमैट ऐसी कंपनी में खोलो, trading account ऐसी कंपनी में खोलो, और पता नहीं चलता था कि क्या होता था, ठीक है। छः सात महीने के बाद इवेंचुअली मुझे पता चला कि trading account और Demat account खोलना सिर्फ पंद्रह मिनट का प्रोसेस होता है। सिर्फ पंद्रह मिनट लगते हैं अपना एप्लीकेशन प्रोसेस पूरा करने में, और कंपनी सब कुछ trading account, आपका Demat account सब कुछ आपके लिए रेडी कर देती है। चौबीस घंटे में आपको पासवर्ड आ जाता है और आप अपनी इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ सबसे ज़रूरी है कि देखिए स्टॉक्स ब्रोकर के द्वारा आपको एक trading account और Demat account खोलना पड़ता है। और हमेशा मैंने लास्ट में भी आपको एग्जांपल दिया था कि हमेशा जब भी हम कोई खाना खाना चाहते हैं तो हमेशा हम बेस्ट बेस्ट रेस्टोरेंट को चूज़ करते हैं कि वहाँ पे अच्छा खाना मिलेगा, हमारी सेहत में किसी तरह का नुकसान नहीं होगा। इसी तरह जब हम इन्वेस्टमेंट के लिए आते हैं, ट्रेडिंग की दुनिया में आते हैं, इन्वेस्टमेंट की दुनिया में आते हैं, शेयर मार्केट की दुनिया में आते हैं, तो हमेशा हमें बेस्ट के साथ जाना चाहिए। बेस्ट में जाने का क्या होगा, सबसे पहले आपके फंड्स सिक्योर रहेंगे, आपके साथ किसी तरह का फ्रॉड नहीं होगा। बेस्ट हमेशा आपको वैल्यू एडेड सर्विसेज देता है मिनिमम प्राइस रेंज में, क्योंकि उनके पास एक बड़ा कस्टमर बेस होता है, तो इसी वजह से वो कम पैसे में अच्छी अच्छी सर्विसेज दे देते हैं। एज ऑफ now देश का नंबर वन स्टॉक ब्रोकर है ज़ेरोधा। मैं रेकमेंड करूंगा आपको कि ज़ेरोधा में अपना Demat account और trading account खोलें। देखिए ज़ेरोधा में Demat account और trading account खोलने का सबसे बड़ा पहला फ़ायदा ये है कि इनका एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा कस्टमर बेस है भारत में, ठीक है।
ये भारत के सबसे नंबर वन स्टॉक ब्रोकर है डिस्काउंट कैटेगरी में। इनका यूज़र बेस बहुत ही अच्छा है, कंपनी के एथिक्स भी बहुत अच्छे हैं, इनके जो अपने फाउंडर हैं नितिन कुमार बहुत ही अच्छे हैं, इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ज़्यादा एजुकेशनल कंटेंट लाते हैं। और इनका जो मोटो है ना मेन, इन्वेस्टर को एजुकेट करना है कि ना कि प्रॉफिट इनका, जैसे मुझे लगता है कि प्रॉफिट अर्न करना इनका सेकेंडरी होता है, पहले नंबर पे भी एजुकेट करते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात होती है। आजकल कंपनीज ज़्यादातर अपने प्रॉफिट पे काम करती है, लेकिन यहाँ पे आपको एजुकेशन भी एजुकेट किया जाता है कि क्या काम करें क्या काम ना करें। ट्विटर पे अगर आप नितिन कुमार को फॉलो करोगे तो बहुत अच्छी एजुकेशन मिलेगी। तो इसीलिए मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि अपना Zerodha का अपना Zerodha का अकाउंट खोलें ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट शुरू करने के लिए, ठीक है। और इसके जो चार्जेस होंगे, Demat account ओपन करने के चार्जेस क्या होंगे, सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज़ है एक साल के। एक साल में सिर्फ दो सौ रुपये देने हैं आपने और आपका अकाउंट एक साल के लिए रहेगा। फिर अगले साल फिर से दो सौ देने हैं, आपको क्वार्टरली पचहत्तर रुपये देने पड़ते हैं, quarter I think fifty fifty rupees quarterly आपसे कटते हैं, ठीक है। कोई बड़े चार्जेस नहीं होते, बिल्कुल जेन्युइन चार्जेस होते हैं। अकाउंट ओपन करने के लिए आपने क्या करना है, ये जो वीडियो आप देख रहे हो इसके डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपने यहाँ ऐसे वीडियो देख रहे होगे, यहाँ पे मोर पे टैप करोगे, उसके बाद फिर से मोर पे टैप करोगे डिस्क्रिप्शन के नीचे, और आपको यहाँ पे देखिए लिंक मिल जाएगा, click to open Zerodha account, और आपने इस लिंक पे टैप टैप कर देना है, ठीक है। ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आपने क्या करना है, यहाँ पे देखिए अपना मोबाइल नंबर, जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे ऐड कर दोगे और फिर कंटिन्यू पे टैप करोगे। नेक्स्ट आपको एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपने यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आपने नेक्स्ट स्टेप्स फॉलो करने हैं, आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और अपना बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना है। फिर आपको ने सारे का सारा एप्लीकेशन प्रोसेस अपना पूरा कर देना है और विद इन पंद्रह मिनट लगते हैं सिर्फ, ठीक है। पंद्रह मिनट में आपका एप्लीकेशन प्रोसेस पूरा हो जाता है। जैसे इंस्टाग्राम और फेसबुक की आप आईडी क्रिएट करते हो, सिमिलरली उतना ही टाइम लगेगा, बस इसमें थोड़ा एडिशनल ये है कि आपके इनकम प्रूफ, आधार कार्ड और पैन कार्ड पूछा जाता है, ठीक है। एक बार एप्लीकेशन प्रोसेस पूरा हो गया, पंद्रह मिनट लगेंगे। उसके बाद विद इन ट्वेंटी फोर आवर या फोर्टी एट आवर्स के बीच में आपको कंपनी की ओर से ये देखिए ऐसा एक ईमेल आ जाता है। यहाँ पे देखिए ईमेल पे ये आपको यूजर आईडी दी जाती है और नीचे आपको लिखा होता है लॉगिन नाउ. लॉगिन नाउ पे जब आप टैप करोगे फिर आपको एक पासवर्ड सेट कर लेना होता है अपने अकाउंट को एंटर करने के लिए, आई मीन लॉगिन करने के लिए आपको एक पासवर्ड सेट करना है। दैट इज इट. आपका Demat account और trading account रेडी हो गया। सबसे पहले क्वेश्चन, अगर आप मेरी तरह वो लोग वो हो जो वेट कर रहे थे कि Demat account trading account कैसे ओपन करना है, तो देखिए इतना ईजी होता है। सिर्फ पंद्रह मिनट लगेंगे, चौबीस घंटे में आपकी यूजर आईडी और पासवर्ड आ जाता है, आपका trading account और Demat account दोनों कंपनी हैंडल करती है, दोनों कंपनी ने खोल दी है। सिर्फ दो सौ रुपये लेना है इन्होंने एक साल का आपके, ठीक है।
और बैंक अकाउंट आप जब जो स्टेटमेंट दोगे वो बैंक अकाउंट आपके यहाँ पे लिंक कर दिया जाएगा आपके अकाउंट से। आपने उसी बैंक अकाउंट से पैसे ऐड करने होते हैं शेयर बाय करने के लिए, और जब आपको प्रॉफिट बुक कर लिया, एग्जिट कर दिया, जो पैसे वापस जाएंगे सेम बैंक अकाउंट में जाएंगे। और आपकी जानकारी के लिए इन फ्यूचर आप अपने बैंक अकाउंट को चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। ये हो गया अपना पहला। अभी देखिए सेकेंड नंबर पे हमने क्या करना है, गूगल प्ले स्टोर पे जाना है। एक बार जब आपको ईमेल आ गया, आपने सेकेंड स्टेप पे क्या करना है, यहाँ पे सर्च करना है काइट। देखिए यहाँ पे लिखा ना काइट बाय ज़ेरोधा, इसको ओपन करना है आपने। और आपने देखिए ज़ेरोधा की ऑफिशियल ऐप को इंस्टॉल करना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखी है, आप इसको इंस्टॉल करोगे और उसके बाद इसको ओपन करोगे ऐप को। ऐसे ऐप ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपने अपना यूज़र आईडी एंटर करना है, पासवर्ड एंटर करना है और लॉगिन कर लेना है। मैंने पहले से एंटर किया हुआ है तो मैंने सिर्फ अपना फिंगरप्रिंट डाल के लॉगिन कर लेना है, ठीक है। ये हो गया अपना पहला स्टेप कंप्लीट हो गया। पहला स्टेप Demat account ओपन। दूसरे स्टेप पे हमने अपनी काइट को ऐप को, ऑफिशियल ऐप है ज़ेरोधा की, ट्रेडिंग ऐप है, और इसको आपने इंस्टॉल कर लेना अपने फ़ोन में। अभी यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि किसी, अगर आपको लगता है कि ये ट्रेडिंग ऐसे ही होती है जैसे ही आपके फंड सेफ हैं या नहीं है, ये आपके मन में क्वेश्चन है, तो आपका जवाब ये है कि देखिए जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया होता है जिसके अंडर सारे बैंक है, उसी तरह यहाँ पे होता है सेबी, ठीक है। सेबी के अंडर सारे स्टॉक ब्रोकर्स होते हैं और सेबी के अंडर सारे स्टॉक ब्रोकर्स होते हैं, ये सभी को हैंडल करता है सेबी, ठीक है, रेगुलेट करता है, ये इंश्योर करता है कि इन्वेस्टर के साथ किसी भी तरह का धोखा ना हो। और जैसे कि मैंने आपको बताया, जब आप नंबर वन के जा, साथ जा रहे होते हो, फ्रॉड के चांसेस बिल्कुल मिनिमम हो जाते हैं, ठीक है। ओके, यहाँ पे ऐसा डैशबोर्ड दिखेगा। जब आप पहली बार लॉगिन करोगे तो ये डैशबोर्ड दिखता है आपको, ठीक है। सब कुछ मैं डिटेल में बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं, ठीक है। अभी देखिए ऐसा डैशबोर्ड आपको दिखेगा। यहाँ पे देखिए Wishlist one, wish list two, wish list three, ऐसे करके आपको सेवन मिलेंगी। यहाँ पे देखिए सेवन Wishlist मिलती हैं आपको। इसमें आप क्या कर सकते हो, देखिए ये डेमो आपके एजुकेशन के लिए सबसे पहले उन्होंने कुछ स्टॉक खुद से ऐड कर दिए होते हैं, ठीक है। अभी सेकंड स्टेप मैं आपको बताता हूँ। जब आपने लॉगिन कर लिया, Wishlist में मैं बाद में आऊँगा, पहले हम आते हैं नेक्स्ट, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ कॉर्नर पे आपको यूज़र आईडी का आइकॉन दिख रहा है, आपने इस पे टैप करना है। सेकंड स्टेप बता रहा हूँ मैं आपको, वो होता है पैसे ऐड करना। देखिए पैसे ऐड करेंगे फिर ही कोई स्टॉक को बाय करेंगे, म्यूचुअल फंड स्टॉक जो भी बाय करना है, एक बार पैसे ऐड करेंगे अपने बैंक से फिर ही ऐड होएगा ना। तो उसको अपने करने के लिए अपने प्रोफाइल आइकन पे आपने टैप कर लिया। उसके बाद देखिए पहला सेक्शन है फंड्स, इस पे टैप करोगे आप। फंड्स पे टैप करने के बाद आपको दिख जाता है आपका बैलेंस। यहाँ पे जैसे आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो आपको ज़ीरो दिख रहा होगा, ठीक है, यहाँ पे आपको ज़ीरो दिख रहा होगा। अभी आपने पैसे ऐड करने हैं तो आप यहाँ पे टैप करोगे Add Funds, ठीक है। जब आपने पैसे निकलवाने होते हैं तो आप विड्रॉ पे टैप करते हो। अभी हमने पैसे ऐड करने हैं शेयर बाय करने के लिए, तो यहाँ पे हम टैप करेंगे। अभी पहले नंबर पे आ रहा है आपका एंटर अमाउंट, कितने पैसे आप ऐड करना चाहते हो, जितनी आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, पाँच हज़ार की, सौ रुपये की, पाँच लाख की, जितनी भी चाहते हो वो अमाउंट आप यहाँ पे ऐड करोगे। डेमो पर्पज़ के लिए मैं यहाँ पे पाँच सौ रुपये ऐड करके दिखाने वाला हूँ आपको। फिर यहाँ पे देखिए सिलेक्ट बैंक, ये मेक श्योर करना है कि बैंक अकाउंट जिससे भी आप पैसे ऐड करो वही सेम बैंक अकाउंट से आपने पैसे ऐड करने हैं, ठीक है। यूपीआई यूज़ कर रहे हो तो मेक श्योर करना कि यूपीआई में वही बैंक सेलेक्ट हो जो आपने यहाँ पे ज़ेरोधा में दिया, नहीं तो फंड रिजेक्ट हो जाते हैं, ऐड नहीं होते, ठीक है। अभी देखिए ऑप्शन है हमारे पास, यूपीआई के साथ कर सकते हैं, गूगल पे, नेट बैंकिंग, अदर में देखिए तो क्या क्या ऑप्शन है हमारे पास। ओके, तो आप दूसरी तरह कर सकते हो, जैसे चेक के द्वारा भी कर सकते हो शायद। तो हमारे पास ये ऑप्शन है UPI, Google Pay, net banking. तो यूपीआई से हम टैप कर लेते हैं। मैं पहले ऑप्शन यूपीआई पे करता हूँ टैप, ठीक है। यूपीआई पे टैप किया, जो भी यूपीआई ऐप्स मेरे फ़ोन में इंस्टॉल है वो आ गई। जिस भी यूपीआई को यूज़ करके अपने पैसे ऐड करने उसको सिलेक्ट कर लो और उस पर टैप कर दो। अभी देखिए यहाँ पे अपने पे पे टैप कर देना है। अभी अपना यूपीआई पिन एंटर कर दो। ओके कर दिया मैंने। अभी पैसे ऐड देखते देखिए मैंने पाँच सौ रुपये ऐड कर लिए। देखिए कितना टाइम लगा, मेरे हिसाब से एक मिनट भी नहीं लगा पैसे ऐड करने में, ठीक है। अभी देखिए पैसे पाँच सौ रुपये ऐड हो चुके हैं। अभी मेरा पहला काम हो गया, पैसे ऐड कर लिए जो मैंने स्टॉक बाय करना था। अभी आते हैं हम वापस, बैक दबाएंगे और यहाँ पे जाएंगे Wishlist, पहले ऑप्शन में जाएंगे Wishlist में। अभी मैं आपको बताता हूँ Wishlist क्या होता है। Wishlist होता है जो भी स्टॉक्स में आप इंटरेस्टेड हो उनको यहाँ पे ऐड कर सकते हो। ऐसी आप सात लिस्ट मिलती हैं और एक लिस्ट में आप देखिए पचास स्टॉक ऐड कर सकते हो। वो कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। देखिए पहली Wishlist में तो पहले से ही है, तो हम Wishlist टू पे टैप कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए अभी मैं डेमो पर्पस के लिए आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे मैं क्लैरिफाई कर दूँ, ये स्टॉक जो भी मैं ऐड करूँगा मैं आपको रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ बाय या सेल करने के लिए, सिर्फ डेमो पर्पस के लिए मैं स्टॉक को ऐड कर रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल मुझे टाटा मोटर का शेयर खरीदने में इंटरेस्टेड हूँ मैं, तो मैं यहाँ पे सर्च कर लूँगा टाटा, स्पेस डालूंगा मोटर्स, ठीक है। यहाँ पे देखिए टाटा मोटर्स का शेयर आ गया। यहाँ पे आप नोटिस करना दो तरह के शेयर शो हो रहे हैं। पहले नंबर पे, पहले नंबर पे शो हो रहा है एनएसई लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है। इसके अंडर हम दो एक्सचेंज है ना हमारी, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। नीचे देखिए सेम स्टॉक शो हो रहा है लेकिन उसके आगे लिखा हुआ है बीएसई। बीएसई होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। दो एक्सचेंज है हमारी main, national stock exchange, Bombay stock exchange. दोनों में ये शेयर आप खरीद सकते हो, आपकी मर्जी होती है, एनएसई से खरीद लो, बीएसई से खरीद लो। मैं खरीदता हूँ एनएसई से, तो इसीलिए अभी आपने ये प्लस प्लस का आइकॉन दिख रहा है आपको, नेक्स्ट टाटा मोटर के आगे प्लस का आइकॉन दिख रहा है, इस पर टैप कर लो। अभी ये स्टॉक देखिए, मैं यहाँ पे बैक पे टैप करूंगा, ये देखिए स्टॉक हमारे यहाँ पे ऐड हो गया, ये मेरी Wishlist में ऐड हो गया, मतलब मैं इंटरेस्टेड हूँ इस स्टॉक में बाय करने में। अभी मुझे मान लीजिए कोई एबीसी और देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का शेयर का एग्जांपल ले लेते हैं, मैं लिख देता हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। देखिए यहाँ पे स्टॉक आ गया। एनएसई बीएसई, जैसे मैंने आपको बताया आपकी मर्जी है जो भी करना है, हम एनएसई कर लेते हैं इस बार, ठीक है। ये हो गया, दो स्टॉक ऐड हो गए। अभी मान लीजिए और स्टॉक भी चाहिए मुझे, और मैं एग्जांपल ले लेता हूँ कोई, जैसे आईटीसी कर लेते हैं हम, आईटीसी देखिए आईटीसी आ गया, इस बार हम बीएसई कर लेते हैं, ठीक है। ऐसे करके अपने स्टॉक्स ऐड कर लेते हैं, उन्हें कर लेने हैं, ठीक है। ऐसे 50 स्टॉक एक लिस्ट में कर सकते हो, जितने चाहो। ये हर लिस्ट सात लिस्ट है आपके साथ, मतलब साढ़े तीन सौ स्टॉक आप Wishlist में ऐड कर सकते हो। अभी स्टॉक्स ऐड कर लिए Wishlist में, अभी आपने इनको ट्रैक करना होता है। यहाँ पे देखिए टाटा मोटर को नोटिस करना आप, यहाँ पे लिखा है 442.5, मतलब इस टाइम टाटा मोटर के शेयर का प्राइस चल रहा है चार सौ बतालीस रुपये पचास पैसे के करीब। और नीचे आपको दिखेगा टाटा मोटर के नीचे ही दिखेगा प्लस वन पॉइंट फाइव दिख रहा है ना, इसका मतलब है कि आज टाटा मोटर का शेयर डेढ़ रुपये ऊपर गया है। अगर इसके नीचे माइनस होता तो यहाँ पे अगर देखिए ये जो 1.5 के आगे माइनस प्लस लिखा मतलब ऊपर गया है, अगर माइनस होता मतलब नीचे गिरा है, ठीक है, कि डेढ़ रुपये नीचे गिर गया है आज स्टॉक, ये चीज़ से आपको पता चल जाता है। सेम चीज़ एसबीआई का है, एसबीआई का रेट चल रहा है अभी पाँच सौ अठतीस रुपये अस्सी पैसे, आईटीसी के शेयर का प्राइस चल रहा है थ्री एट्टी फाइव, ठीक है। ये चीज़ होगी क्लैरिफाई। अभी स्टॉक Wishlist में आपने ऐड कर लिया, मैंने आपको बताया सात लिस्ट है, सातों लिस्ट में जितने स्टॉक चाहो आप ऐड कर सकते हो, जो भी स्टॉक्स में आप इंटरेस्टेड हो उनको ऐड कर लेना आपने, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप आता है बाय करना, ठीक है। उसके लिए हम जो भी स्टॉक को बाय करना चाहते हैं उस पर टैप करेंगे। मैं टैप करता हूँ टाटा मोटर पे। अभी देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बाय, सेल, सेल मतलब जब एग्जिट करना है, ठीक है। अभी हमने बाय करना है तो हम बाय पे टैप करेंगे। अभी ये आ जाता है ऑर्डर पेज। यहाँ पे मैं आपको डिटेल में सबसे पहले आपको बताता हूँ स्टॉक्स को हम डिटेल में कवर करते हैं। पहले नंबर पे मैं ऊपर वाली लाइन को कवर करूंगा, फिर दूसरी लाइन को कवर करूंगा, फिर ये देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये, ये जो रेगुलर लिखा हुआ ना, पहले मैं ये लाइन को कवर करूंगा, इसमें जो जो भी है वो आपको बता देता हूँ, फिर दूसरी लाइन क्वांटिटी वाली लाइन, फिर प्रोडक्ट की टाइप की, जीटीटी, ये सारी लाइंस मैं आपको वन बाय वन एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले देखिए रेगुलर, रेगुलर के अंदर ये सिंपल ऑर्डर्स होता है, इसमें कुछ भी नहीं होता है, सिंपली आपने क्वांटिटी ऐड करनी होती है, मैं आपको आगे बताऊंगा, क्वांटिटी ऐड करके स्टॉक बाय कर लेता हूँ। नेक्स्ट होता है कवर ऑर्डर। कवर ऑर्डर में आपने क्या करना होता है कि जब आप ये इंटरडे में कह लो या दूसरी इंटरडे में ही होगा बेसिकली, इसमें क्या होता है कि आप 442 पे मैंने ऑर्डर बाय किया, स्टॉक बाय किया। कवर में क्या होता है, स्टार्ट में ही आप स्टॉप लॉस लगा देते हो। स्टॉप लॉस मतलब मान लीजिए मैंने 440 पे बाय किया है, मैंने बाय किया है मतलब मुझे लग रहा है स्टॉक ऊपर जाएगा, लेकिन मान लीजिए स्टॉक नीचे गिरना शुरू हो जाता है तो इन दैट केस मैं एग्जिट कर सकता हूँ ऑर्डर लगा के ऑटोमेटिकली। यहाँ पे मान लीजिए 440 पे मैंने बाय किया तो यहाँ स्टॉप लॉस में मैं एंटर कर देता हूँ कि फोर फोर फोर्टी अपना स्टॉप लॉस एंटर कर देता हूँ। जब मैं इसको स्वाइप करके बाय करूँगा तो एक क्वान्टिटी स्टॉक बाय हो जाएगा, ठीक है। और जब मान लीजिए स्टॉक ऊपर जाने की बजाय नीचे आता है तो मेरा 440 पे ऑटोमेटिकली दो रुपये के लॉस के साथ पर शेयर दो रुपये के लॉस के साथ एग्जिट हो जाएगा। आप आगे आता है A M O. A M O को कहते हैं after market order. After market order क्या होता है, देखिए 3:30 आज जो ट्रेडिंग सेशन चल रहा है 3:30 पे ये बंद हो जाता है। लेकिन मान लीजिए आपने 3:30 के बाद आपके दिमाग में आया तो यार मैंने एबीसी कोई भी स्टॉक बाय करना था, अभी आज मिस कर दिया है, तो सुबह कल मेरे पास शायद टाइम ना हो या मैं चाहता हूँ कल बाय करना ज़रूरी है मुझे ये स्टॉक बाय करना, आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा ऊपर जाएगा, तो फिर आप इन दैट के 3:30 के बाद आप आफ्टर मार्केट ऑर्डर डाल सकते हो। आफ्टर मार्केट ऑर्डर देखिए सिंपली इसका मतलब यही है कि मार्केट के बाद जो ऑर्डर डाल सकते हो उसको हम आफ्टर मार्केट ऑर्डर कहते हैं। तो यहाँ पे आप क्या करते हो कि मार्केट में अपनी क्वांटिटी ऐड कर देते हो, जो मान लीजिए 10 स्टॉक बाय करने, प्राइस एंटर कर देते हो और प्रोडक्ट टाइप आप लॉन्ग टर्म रखोगे जब इन्वेस्टमेंट करते हो। यहाँ पे मैं प्रोडक्ट टाइप थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ, बाद में फिर से करूँगा। प्रोडक्ट टाइप इंट्राडे मतलब आज बाय किया आज ही सेल करना। लॉन्ग टर्म आज बाय किया मेरी मर्जी आज बाय सेल कर दूं, मेरी मर्जी कल कर दूं, 10 साल बाद कर दूं, 5 साल बाद कर दूं, 1 साल बाद कर दूं, मेरी मर्जी। तब आप इन दैट केस अब लॉन्ग टर्म रखते हो। जब आपको आज ही बाय करना है आज ही सेल करना है फिर इंट्राडे करते हो। तो इंट्राडे नहीं करना है आपने, आप बिगिनर हो, लर्निंग के बाद करना, आप हमेशा लॉन्ग टर्म रखोगे, ठीक है। उसके बाद आप अपना ऑर्डर डाल देते हो, ये आफ्टर मार्केट ऑर्डर डल जाता है। फिर क्या होगा, कल 9:15 पे मार्केट खुलता है, 9:15 पे आपका जो भी आपने प्राइस रखा होगा उस पर बाय हो जाएगा। जहां अगर आपने मार्केट सेलेक्ट किया होगा तो मार्केट पे जो भी प्राइस चल रहा होगा आपका स्टॉक बाय हो जाता है। ये कब करते हैं आफ्टर मार्केट ऑर्डर, जब मार्केट बंद हो चुका है लेकिन आप चाहते हो कि मैं ऑर्डर डालना चाहता हूँ, फिर आप A M sorry A M order डालते हो। उसके बाद आता है आइसबर्ग ऑर्डर। देखिए ये आइसबर्ग ऑर्डर आपके लिए नहीं है, ये होता है बड़े इन्वेस्ट बड़े इन्वेस्टर और बड़े ट्रेडर्स के लिए। देखिए जो निफ्टी, बैंक निफ्टी कोई भी स्टॉक होता है उसमें लिमिट होता है ऑर्डर डालने का। मान लीजिए कोई भी कंपनी का शेयर है, एबीसी कंपनी का शेयर है, उसमें लिमिट होती है 100। मान लीजिए एग्जांपल दे रहा हूँ, 100 की लिमिट होती है। निफ्टी जो अपना सेबी है ना, उसने रखा होता है कि ज़्यादा मैनिपुलेशन ना हो, इसलिए ऑर्डर लिमिट रखा होता है कि एक टाइम पे आप 100 क्वान्टिटी बाय कर सकते हो, ठीक है। ये उनके लिए होता है कि जिन्होंने मान लीजिए 100 क्वांटिटी की एक ऑर्डर की लिमिट है, लेकिन आप चाहते हो दस एक हज़ार क्वांटिटी बाय करना, इसलिए आपको 10 ऑर्डर बार बार एंटर करने पड़ते हैं, ठीक है। आप 100 पहले करोगे क्वांटिटी बाय करोगे, फिर नया ऑर्डर डालोगे 100 का। ऐसे करने में जो बड़े इन्वेस्टर होते हैं जिन्होंने हज़ारों में क्वांटिटी खरीदनी हो वो तो ये फंस जाएंगे ना, एक घंटा लग जाएगा। इसीलिए ये ऑर्डर उनके लिए होता है कि वो बड़ी क्वांटिटी में उनके मल्टीपल, देखिए नंबर ऑफ लेग्स लिखा है ना, देखिए यहाँ पे देखिए मैं एंटर कर, मैंने हज़ार शेयर खरीदना है, एक एक ऑर्डर पे सौ की लिमिट है, मैंने एक पे सौ खरीद लिया। इसी तरह यहाँ पे नंबर ऑफ लेग्स मतलब कितनी बार, दस बार ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, मतलब ये ऑर्डर दस बार एग्जीक्यूट होगा और हज़ार क्वांटिटी मेरी बाय हो जाएगी, ठीक है। ए एम ओ ये आइसबर्ग आपके लिए नहीं है, फिर भी मैंने आपको एक्सप्लेन करना जरूरी समझा, मैंने बता दिया। अभी हम वापस आ जाते हैं रेगुलर पे। रेगुलर पे हम आते हैं वापस, तो मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ। सबसे पहले बाय पे आपने टैप कर लिया, मैं बैक जाके शुरू से बताता हूँ, वो मैंने ऑर्डर टाइप अभी टाटा मोटर पे मैंने टैप किया, बाय पे टैप किया, अभी आ गया रेगुलर। रेगुलर ही रहने देना आपने, बस मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि आपको पता होना चाहिए हर चीज़, ठीक है। क्वांटिटी फील्ड सबसे पहले आती है क्वांटिटी फील्ड। क्वांटिटी क्या, कितने शेयर्स बाय करने। टाटा मोटर का एक शेयर चल रहा है चार सौ बतालीस रुपये पैंठ पैसे इस टाइम, कितने बाय करने क्वांटिटी फील्ड में ऐड करना है। एक बाय करना है, दस बाय करना है, सौ बाय करना है। यहाँ पे मान लीजिए मैंने दस बाय करने, तो यहाँ पे नीचे देखिए दस बाय करने तो forty four hundred twenty seven rupees लगेंगे, ठीक है, दस क्वांटिटी के लिए। नेक्स्ट आता है प्राइस फील्ड। प्राइस फील्ड में देखिए दो ऑप्शन होते हैं हमारे पास। नीचे यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा तीसरे नंबर पे, दोनों कनेक्टेड है इसलिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। तीसरे नंबर पे लिखा हुआ है ना मार्केट, टाइप के नीचे देखना मार्केट लिखा हुआ है, यहाँ पे मैं टैप करता हूँ। मार्केट का मतलब होता है कि जिस भी प्राइस पे इस टाइम मार्केट पे जो भी प्राइस चल रहा है आप उस पर रेडी हो बाय करने को। जैसे अभी चल रहा है फोर फोर्टी पॉइंट थर्टी चल रहा है, अगर मैं मार्केट सेलेक्ट करूँगा फोर फोर्टी पॉइंट थर्टी पे मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। जैसे दस क्वांटिटी मुझे बाय हो जाएंगी। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि यार थोड़ा सा प्राइस नीचे गिर सकता है, आपको टेक्निकल एनालिसिस आ चुके हैं, आपको पता है कि मार्केट आज शायद एक रुपया कम हो जाए, जैसे अभी फोर फोर्टी का है फोर फोर्टी वन पे आ जाए, तो फिर इन that case आप क्या करते हो, लिमिट पे टैप करते हो। टाइप के नीचे लिमिट लिखा हुआ है, मैं टैप करता हूँ यहाँ पे, लिमिट पे आप टैप करते हो और उसके बाद यहाँ पे अपनी मर्जी का प्राइस एंटर करते हो। मान लीजिए मैं एंटर कर देता हूँ फोर्टी वन, मर्जी का प्राइस एंटर करते हो। अभी देखिए फोर फोर्टी वन आपने एंटर किया, मार्केट में प्राइस क्या चल रहा है अभी ऊपर देखिएगा, यहाँ पे मैं टैप करके बताता हूँ फोर फोर्टी पॉइंट ट्वेंटी फाइव चल रहा है, लेकिन मतलब एक रुपये पच्चीस पैसे अभी मार्केट ऊपर है जहाँ पे मैं बाय करना चाहता, मैं तो बाय करना चाहता हूँ फोर फोर्टी वन पे, लेकिन प्राइस चल रहा है four forty two point two five. तो अभी आप ये ऑर्डर Limit Order देखिए मैं आपको डाल के बताता हूँ, ये देखिए Limit Order मैंने डाल दिया। अभी मैं जाऊंगा ऑर्डर्स में और ये ऑर्डर ओपन है। ओपन क्यों है? क्योंकि अभी मार्केट ऊपर है, हमने हम चाहते हैं फोर फोर्टी वन पे बाय करना, लेकिन मार्केट का प्राइस क्या है फोर फोर्टी टू, ठीक है। अभी मार्केट अगर एक रुपया गिरेगा फिर मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। ये होता है जब आप Limit Order तब डालते हो जब किसी नीचे के प्राइस पे बाय करना चाहते हो, ठीक है। अभी फोर फोर्टी टू चल रहा है, मैं फोर फोर्टी वन पे करना चाहता हूँ तो इसीलिए मैंने फोर फोर्टी वन ऐड किया हुआ है। लेकिन अब जब मार्केट थोड़ा सा एक रुपये नीचे गिरेगा तो ये ऑर्डर मेरा दस क्वान्टिटी बाय हो जाएगी ऑटोमेटिकली, ठीक है। इस ऑर्डर को कैंसिल करने के लिए टैप करोगे और कैंसिल कर दोगे।
अभी फिर से हम वापस आते हैं, टाटा मोटर पे टैप करते हैं, बाय पे टैप करते हैं। तो सबसे पहले क्वांटिटी फील्ड मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे आप क्वांटिटी बाय करो, एंटर करोगे कितनी बाय करनी है। दूसरे नंबर पे लिमिट रखना है या मार्केट पे बाय करना है, ये आपका चॉइस है। देखिए अगर आप इन्वेस्टमेंट के लिए कर रहे हो, थोड़ा ऊपर नीचे चलता है तो आप मार्केट पे ही बाय करो, वो अच्छा रहेगा। लिमिट पे थोड़ा स्किल्स है तो लिमिट पे बाय करने में भी फ़ायदा होता है, लेकिन मार्केट पे क्या होता है, देखिए 440 चल रहा है अभी, 440 पे ऑटोमेटिकली बाय हो जाएगा मैं अगर स्वाइप करूँगा तो। अभी नेक्स्ट आता है नीचे प्रोडक्ट, क्वांटिटी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी, प्राइस फील्ड एक्सप्लेन कर दी, प्रोडक्ट आ गया आगे। प्रोडक्ट में दो टाइप है, इंटरडे लिखा हुआ है एम आई एस और लॉन्ग टर्म लिखा हुआ है सी एन सी। अभी देखिए इंटरडे मैंने आपको बताया, इंटरडे का क्या मतलब होता है, ये होता है ट्रेडिंग के लिए। इंटरडे ट्रेडर्स आपने सुना होगा, जो यूट्यूब पे आप देखते हो अच्छे अच्छे थंबनेल्स, इतने लाख कमाया इतने लाख कमाया, वो इंटरडे होता है। मतलब आज सुबह बाय किया, शाम को आपने एग्जिट कर देना है प्रॉफिट लॉस लेके जो भी हुआ, उसको कहते हैं इंटरडे। एज एन इन्वेस्टर आपने इंटरडे कभी नहीं करना होता है, आपने हमेशा लॉन्ग टर्म को सेलेक्ट करना होता है। लॉन्ग टर्म जैसे मैंने पहले बताया आपको, आज बाय किया, एक घंटे बाद, पाँच मिनट बाद बाय चाहे सेल कर दो, एक घंटे बाद कर दो, अगले दिन कर दो, दस साल बाद कर दो, पंद्रह साल बाद कर दो, ये आपकी मर्जी होती है। इन that case आपने सेलेक्ट करना होता है लॉन्ग टर्म, ठीक है। प्रोडक्ट टाइप आपने हमेशा लॉन्ग टर्म रखना है जब आप इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हो। अब आगे आ गया टाइप। टाइप में मैंने आपको बता दिया मार्केट, मार्केट मतलब जो भी प्राइस चल रहा है उस पर बाय करना है तो मार्केट कर लो। लिमिट किसी पर्टिकुलर प्राइस पे, जैसे मैंने आपको बताया 440 चल रहा था, मैं जब बाय 442 चल रहा था, मैं चाहता हूँ 441 पे ऐड करना, लिमिट सेलेक्ट करके यहाँ पे 440 कर दो, 441 कर दो। जब भी मार्केट नीचे गिरेगा 440 पे आएगा तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है स्टॉप लॉस ऑर्डर, ठीक है। स्टॉप लॉस ऑर्डर का मतलब अभी एज एन इन्वेस्टर आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ट्रेडर ये होता है जो ट्रेडिंग करते हैं ना, जैसे अगर आपने इंटरडे कर रहे हो, स्टॉप लॉस ऑर्डर होता है कि जैसे अभी 440 पे बाय किया, मार्केट नीचे गिर रहा है तो लॉस लिमिट कर लेना अपना, ठीक है। जैसे दो रुपये नीचे फोर्टी, फोर फोर्टी पे अगर आप स्टॉप लॉस ऑर्डर डाल दोगे अपना, जब मार्केट नीचे गिरेगा तो 440 पे ऑटोमेटिकली आपका ऑर्डर एग्जिट हो, हो जाता है जो आपने ट्रेड डाली होती है, ठीक है। एस एल एम भी वैसे ही होता है स्टॉक, ठीक है, तो ये भी स्टॉप लॉस ऑर्डर होता है, इसका भी आपको कोई काम नहीं, आपने दो पे फोकस करना होता है, मार्केट और लिमिट, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आ जाता है GTT। ओके फ्रेंड्स, फिर ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाएगा, मैं फिर से उसको जीटीटी पे बात पे आता हूँ। अभी देखिए पहले नंबर पे आपने क्वांटिटी एंटर कर दी। अभी मान लीजिए आप एक इन्वेस्टर हो, आपने बाय करना था, आपने क्वांटिटी में कितनी क्वांटिटी बाय करनी है वो सिलेक्ट कर लेना होता है, ठीक है। मैं बाय करना चाहता हूँ एक क्वांटिटी। उसके बाद आपने प्राइस एंटर करना होता है, या अगर आप चाहते हो लिमिट रख के टैप करके प्राइस एंटर करना होता है कि कितने पे बाय करना चाहते हो। अगर आप चाहते हो मार्केट पे जो भी प्राइस चल रहा है मुझे उस पर ही दिला दो स्टॉक, तो आपने सिंपली मार्केट कर देना है। और यहाँ पे देखिए प्राइस फील्ड ज़ीरो हो गई, मतलब जो भी मार्केट पे प्राइस होगा आपको उस पर स्टॉक मिल जाएगा। जितनी क्वांटिटी आपने एंटर की है, मैंने एक की है तो एक पे जो भी मार्केट प्राइस चल रहा होगा मुझे मिल जाएगा। प्रोडक्ट टाइप आपने लॉन्ग टर्म रखना है।
उसके बाद मार्केट रहने देना और यहाँ पे स्वाइप करना और देखना मैं स्वाइप करूँगा। पहले हमने ऑर्डर डाला ना लिमिट, लिमिट में 41 डाला था, देखिए वो बाय नहीं हुआ था क्योंकि 42 चल रहा था प्राइस, 41 पे आएगा फिर बाय होना था, वो मैंने कैंसिल कर दिया। मार्केट पे उसी टाइम बाय हो जाएगा। अभी देखिए मैं स्वाइप करता हूँ, उसी टाइम हमारा स्टॉक बाय हो जाएगा। ये देखिए ग्रीन हो गया, कंप्लीटेड। अभी देखिए हमने Portfolio में जाना है, Portfolio में जाएंगे, देखिए पोजीशन में जाएंगे तो नीचे देखिए टाटा मोटर का हमारा शेयर बाय हो चुका है, एक क्वांटिटी बाय हो चुका है, ठीक है। टाटा मोटर का एक क्वांटिटी हमने बाय कर लिया। अभी देखिए ये स्टॉक बाय हो चुका है, ये अभी स्टॉक मेरा हो गया। यहाँ पे लिखा ना होल्डिंग सी एन सी, मतलब मैंने आज बाय किया ना, मेरी मर्जी है, मैं पाँच अभी भी बेच सकता हूँ, दस साल बाद बेच सकता हूँ, पंद्रह साल बाद बेच सकता हूँ, कल बेच सकता हूँ, मेरी मर्जी है, मेरे मेरी मर्जी, जिस दिन भी मेरा दिल करेगा मैं एग्जिट कर सकता हूँ, अभी कर दूँ चाहे, ठीक है। ये होता है। अभी यहाँ पे आपको दिख रहा है ना 441.85 और हमारा स्टॉक बाय हुआ है four forty one, four forty one point eight five, average लिखा हुआ ना क्वांटिटी के आगे, ये हमने स्टॉक बाय किया। अभी देखिए ये स्टॉक अभी तो यहाँ पे दिख रहा है, कल यहाँ पे नहीं दिखेगा, कल दिखेगा यहाँ पे होल्डिंग्स में, ठीक है। ये भी मैं आऊँगा इस सेक्शन में, पहले हम ऑर्डर वाला सेक्शन कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। स्टॉक को बाय करने लिए करने के लिए सिंपल स्टेप रिपीट कर रहा हूँ मैं। यहाँ पे टैप करो, बाय पे टैप करो, क्वांटिटी एंटर करो, मार्केट ही रहने दो, मैं यही रेकमेंड करूँगा। नए इन्वेस्टर हो थोड़े, अगर आपको नॉलेज हो जाएगी आपको खुद ही पता चल जाएगा लिमिट पे कब बाय करना है। अभी मार्केट रहने दो ये वाला, उसके बाद लॉन्ग टर्म ही रहने देना है, उसके बाद स्वाइप करो, आपका क्वांटिटी बाय हो जाएगा जितनी भी होगी। ये तो हो गया पहला, ठीक है। मैंने आपको क्वांटिटी फील्ड भी कर दी, प्रोडक्ट फील्ड भी एक्सप्लेन कर दी, टाइप फील्ड में जैसे market limit, stop loss, SL जो लिखा हुआ ये भी एक्सप्लेन कर दी। अभी आपको मैं बताता हूँ जीटीटी क्या होता है। फ्रेंड्स जीटीटी क्या होता है कि मान लीजिए आज यही टाटा मोटर की ही एग्जांपल लेके चलते हैं या दूसरा का, ठीक है, इस बार में हम एग्जांपल लेते हैं एसबीआई की। एसबीआई पे टैप करता हूँ मैं, बाय पे टैप करता हूँ। एसबीआई का प्राइस चल रहा है five forty, five hundred forty rupees price चल रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के शेयर का इस टाइम। लेकिन मैं चाहता हूँ जब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का शेयर चार सौ रुपये पे आए, मैं बाय करना चाहता हूँ। चार सौ रुपये पे मुझे प्राइस बहुत अच्छा लग रहा है, मैं फिर बाय करूँगा। लेकिन मान लीजिए आप जॉब करते हो या आपकी शॉप है, कोई बिजनेस करते हो, फील्ड जॉब करते हो, तो आपको पता चलेगा जिस दिन वो चार सौ पे आएगा। अब चार सौ पे आएगा, झटका मार के फिर से ऊपर चला जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। फिर आप मिस करोगे, यार चार सौ पे मैंने बाय करना था, ये तो मिस हो गया, अभी फिर से साढ़े चार सौ पाँच सौ पे चला गया है। इन that case उन लोगों के लिए होता है GTT order. GTT order क्या होता है? Good till trigger. GTT good till trigger का मतलब कि ये ऑर्डर तब तक एक बार डालने के बाद तब तक एक्टिवेट रहता है जब तक ये एग्जीक्यूट ना हो जाए। इसकी वैलिडिटी होती है एक साल।
तीन सौ पैंसठ दिन तक ये आपका ऑर्डर एक्टिवेट रहता है। एक बार डालने के बाद मैं आपको बताता हूँ अभी, एक बार एक्टिवेट करने के बाद एक साल तक ये ऑर्डर एक्टिवेट रहता है। और जो भी प्राइस में एंटर करूँगा, मान लीजिए मैंने 400 एंटर किया, जिस दिन भी 400 पे आएगा ये ऑर्डर है मेरा ऑटोमेटिकली जो भी क्वांटिटी मैंने एंटर की होगी मेरी क्वांटिटी उतनी बाय कर देगा मुझे एक साल के बीच में। अगर एक साल के बीच में नहीं हुआ तो ऑटोमेटिकली ये ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। गुड टिल ट्रिगर ऑर्डर किन के लिए होता है, जिनको लगता है अभी 540 पे है, कोई भी स्टॉक मान लेते थे, अभी स्टेट बैंक की हम बात कर रहे हैं, अभी ये है 440 पे, मैं चाहता हूँ 400 पे, तो मैं 400 का ऑर्डर लगा के घूम सकता हूँ कहीं पे। मुझे पता है जिस दिन भी 400 आएगा ऑटोमेटिकली मेरे क्वांटिटी बाय हो जानी है। ये होता है good till trigger order. Explain कि G T order, G T T order कैसे लगाते हैं, ठीक है। उसके बाद अभी मैंने आपको बता दिया हुआ है, हमारा ऑर्डर वाला सेक्शन कंप्लीट हो चुका है कि ऑर्डर कैसे डालने होते हैं, ठीक है, कैसे आप स्टॉक को बाय करोगे, ये चीज़ हमने कवर कर ली हुई है। अभी सेकंड आएगा कि जो स्टॉक को आपने बाय किया है उसको कैसे देखना है, वो मैं अभी आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि Portfolio सेक्शन में जाओगे, देखिए इस टाइम मैंने ये स्टॉक बाय किया है तो ये शो हो रहा है यहाँ पे नीचे, लेकिन कल यहाँ पे नहीं शो होगा, कल होगा होल्डिंग्स में आके। यहाँ पे देखिए खाली है ना, कल यहाँ पे एक क्वांटिटी ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगी, ये यहाँ से नहीं आएगा फिर यहाँ पे आएगा, ठीक है। वो मैं आपको दूसरी ऐप में थोड़ा लॉगिन करके बता देता हूँ, ठीक है, एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो होल्डिंग्स में आप जाओगे, देखिए ये मैंने और लॉगिन किया अकाउंट से, यहाँ पे ऐसे आपको दिखता है अपना Portfolio सेक्शन। Portfolio सेक्शन में आपको दिखता है कि कितनी इन्वेस्टमेंट आपने की है, क्या रिटर्न है उस पर, हर एक चीज़ आपको यहाँ पे दिखती है। सबसे पहले देखिए लिखा इन्वेस्टेड, यहाँ पे मैं टैप करके बताता हूँ। इन्वेस्टेड, इन्वेस्टेड पे क्या आ रहा है, वन नाइन उन्नीस सौ पचपन रुपये छिहत्तर पैसे आ रहे हैं। मतलब मैंने जो इन्वेस्टमेंट की हुई है मेरी 1955 पे छिहत्तर पैसे है। और करंट वैल्यू, करंट का मतलब कि इस समय आपके इन्वेस्टेड वैल्यू की, आपके इन्वेस्टेड अमाउंट की क्या है, रियल वैल्यू है, कितनी है, चौबीस सौ उनतालीस रुपये पचास पैसे। नीचे आ रहा है profit and loss, P and L आ रहा है, इसका मतलब है चार सौ, दिखा ना, four eighty two point seven four, मतलब चार सौ बयासी रुपये का मुझे प्रॉफिट हो रहा है। मैंने उन्नीस सौ रुपये लगाए थे, चार सौ बयासी रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। यहाँ पे कुछ सिनारियोज ऐसे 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 आते ऐसे आते हैं कि नीचे भी गिरता है। इन that case यहाँ पे माइनस दिखेगा आपको, माइनस चार सौ चौरासी रुपये लॉस हो रहा है या कितना हो रहा है, या इन करंट वैल्यू आपको दिखेगी अगर मार्केट नीचे गिरा होगा आपके जो आप बाय करने के बाद। तो यहाँ पे आपको टोटल दिखती है, जितने भी स्टॉक आपने बाय किए होंगे उनका टोटल यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। अगर आपने सिंगल, फिर नीचे आपको सारी लिस्ट दिखती है, जैसे यहाँ पे देखिए क्वांटिटी में 50 क्वांटिटीज गोल्ड बीज करके मैंने बाय किए हुए हैं, 50 क्वांटिटी है, ठीक है। इसमें देखिए चार सौ तिरासी रुपये का मुझे प्रॉफिट हो रहा है, इन्वेस्टेड वैल्यू भी नीचे लिखी हुई है। ऐसे करके आप Portfolio सेक्शन में आपको क्या दिखता है, टोटल वैल्यू ऑफ स्टॉक्स। अभी ये तो एक स्टॉक की बाय किया हुआ है, अगर मैं टाटा मोटर भी किया होता, स्टेट बैंक भी किया होता, सारे किए होते, सारे दिखते वन बाय वन सारे लिस्ट में दिखते, प्लस ऊपर टोटल वैल्यू दिखती। अगर लाखों में होती तो लाखों में दिखती, अभी मैंने उन्नीस सौ पचपन की हुई है, अगर लाखों में होती तो लाखों में इन्वेस्टेड का आता, और करंट वैल्यू का मतलब कि आपके इन्वेस्टेड अमाउंट का करंट वैल्यू क्या है। और नीचे लिखा ना profit and loss P and L, इसमें दिखता है कि प्रॉफिट एंड लॉस कितने परसेंट हुआ। देखिए मेरे अमाउंट पे चौबीस परसेंट का मुझे रिटर्न आ रहा है, ऐसे आपको दिख जाता है, ठीक है। Portfolio सेक्शन में ये हो गया अपना Portfolio सेक्शन का, इसमें आपको दिखते हैं सारे स्टॉक्स आपके जो भी आपने बाय किए होते हैं यहाँ पे आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या आ गया हमारा, नेक्स्ट स्टेप आ गया जो हमने अभी बाय किया हुआ है। अभी देखिए मुझे प्रॉफिट आ रहा है तो मैं इसको बुक करना चाहता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए मुझे सेल करना होगा अपने स्टॉक्स को, जो भी मैंने बाय किए हैं उसको मुझे सेल करना होगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे टैप करूँगा और उसके बाद देखिए लिखा हुआ है एग्जिट, एग्जिट पे टैप करूँगा। यहाँ पे मेरे पास 50 क्वांटिटी थी, यहाँ पे मैं क्लैरिफाई कर दूँ, अगर आपके पास जितनी भी क्वांटिटी है, इन माई केस मेरे पास अभी 50 है, तो ये कोई कंपल्शन नहीं होता कि 50 की 50 ही मैं प्रॉफिट बुक करूँ। मेरी मर्जी है, मैं चाहे तो एक इनमें से एक सेल कर दूँ, 10 सेल कर दूँ, 20 सेल कर दूँ, 30 सेल कर दूँ, ये मेरी मर्जी है, ठीक है। जितनी क्वांटिटी है, जरूरी नहीं कि सारे की सारी सेल करके प्रॉफिट अर्न करना है। जितना आपको चाहते हो कि आधा प्रॉफिट बुक करना है आधा बुक कर लो, पूरा करना है पूरा कर लो। तो यहाँ पे मैं डेमो पर्पस के लिए आपको बता रहा हूँ कि सिर्फ मैं एक क्वांटिटी एग्जिट करके बताता हूँ। 50 स्टॉक में एक एग्जिट हो जाएगा तो 49 मेरे पास बच जाएंगे, ठीक है। अभी आपने लॉन्ग टर्म, ऑब्वियसली आपने लॉन्ग टर्म ही रहने देना है, इसमें आपने इंटरडे तो बिल्कुल नहीं करना, आप इन्वेस्टर हो, ठीक है। अभी मार्केट पे एग्जिट करना है, आपको मैंने पहले ही समझा दिया है, मार्केट का मतलब जो भी प्राइस चल रहा है उस पर हम सेल करने को तैयार है। अभी देखिए 49.75 पे चल रहा है, तो 48.79 पे एग्जिट हो जाएगा अगर मैं मार्केट पे करता हूँ। अगर मैं चाहता हूँ थोड़ा सा ऊपर कर दूँ, लिमिट एंटर करके मैं यहाँ पे प्राइस चेंज कर सकता हूँ कि इस प्राइस पे जब मान लीजिए अभी 48 चल रहा है, 50 पे मैं एग्जिट करना चाहता हूँ, आज 50 पे जाए तो एग्जिट हो जाए, तो आप इन दैट केस लिमिट कर लोगे। हम मार्केट पे करते हैं। अभी सेल करने के लिए मैं स्वाइप करता हूँ, स्वाइप करने के बाद आपको ऑथराइज करना पड़ता है CDSL के द्वारा। CDSL क्या है कि आपकी अकाउंट को सिक्योर करने के लिए एक एक्स्ट्रा तरीका है। पहले क्या होता था कि देखिए स्टॉक ब्रोकर्स तो चीट करते थे, अभी तो नहीं रहा है, फिर भी सेफ हो चुका है सेबी की वजह से, बहुत ज़्यादा सेबी की वजह से बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल होने की वजह से अभी नहीं होता है। ये सेफ्टी के लिए आपके लिए होता है कि आपको एक OTP वेरीफाई करना पड़ता है, टी पिन भेजा जाता है आपके, जब अकाउंट खोलोगे ना तब आपको टी पिन आता है, वो टी पिन एंटर करना पड़ता है, फिर एग्जिट होगा। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे टैप करता हूँ, ठीक है। अभी देखिए कंटिन्यू पे टैप करने के बाद आपने यहाँ पे फिर से दबाना है कंटिन्यू टू CDSL, ठीक है। आपको एक पिन भेजा जाता है, जो आपने ईमेल अपना एंटर किया था उसमें आपको एक टी पिन आएगा, वो टी पिन आप ईमेल में जाना, वहाँ पे सर्च करना। इन केस आप भूल चुके हो तो यहाँ पे देखिए लिखा है फॉरगेट CDSL पिन, इस पर टैप टैप कर दोगे। अभी देखिए आपको एक CDSL पिन आपके मोबाइल नंबर पे भेज दिया जाएगा। क्लोज कर दो इसको और वेट करो CDSL पिन आने का। आपको एक CDSL पिन आपके मोबाइल पे भी भेज दिया जाएगा, जस्ट इन केस आप भूल चुके हो। अगर आपको पता है ईमेल में पड़ी हुई है तो आप continue to CDSL pin पे दबा के प्रोसीड कर सकते हो। अभी हम वेट करेंगे अपनी पिन आने का।
सो फ्रेंड्स देखिए मैंने फॉरवर्ड पे टैप किया था, मुझे ओटीपी आ चुका है। अभी मुझे क्या करना है, कंटिन्यू टू CDSL पे टैप कर देना है और यहाँ पे जो ओटीपी है, टी पिन है, उसको एंटर करना है हमने, वो है मेरी टी पिन एंटर करने के बाद वेरीफाई पे टैप करेंगे। अभी देखिए एक और ओटीपी आएगा हमारे ईमेल पे, ठीक है, वो ईमेल को वेरीफाई करने के लिए होगा, वो भी आ गया है मुझे, वो भी मैं एंटर करता हूँ। अभी फिर से वेरीफाई करता हूँ। अभी देखिए अभी मैं ऑर्डर अपना सेल कर सकता हूँ क्वांटिटी। देखिए आपको लग रहा हो कि दो दो ओटीपी ये क्या है, ये आपकी सिक्योरिटी के लिए कि आपसे आपके जो फंड है, आपके स्टॉक है, आप ही सेल कर पाओ, कोई फ्रॉड ना कर पाए, ठीक है। ये आपकी सेफ्टी के लिए होता है, ये बहुत ही अच्छा है, ये वर्थ एक्टिव वर्थ ट्रबल है, ठीक है, अगर आपको लग रहा है तो। अभी मैंने वेरीफाई कर दिया CDSL पे। अभी नेक्स्ट मैंने क्या करना है, जैसे मैंने बताया एक क्वांटिटी सेल करने वाला हूँ, मार्केट पे करने वाला हूँ, लॉन्ग टर्म में, तो मैं अभी स्वाइप करूँगा और देखिएगा मार्केट पे कर रहे हैं तो उसी टाइम हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। ये देखिए कंप्लीट। अभी देखिए 49 हो गया, मेरे पास 50 क्वांटिटी थी, 49 हो गया, मतलब एक क्वांटिटी सेल हो चुकी है। ऑर्डर्स में जाके मैं देख सकता हूँ, सॉरी Portfolio में पोजीशन में जाके देखिए एक क्वांटिटी मैंने सेल कर दी है। अभी उसका प्रॉफिट जो भी होगा वो मेरे अकाउंट में आ जाएगा, ठीक है। एक बार देखिए नेक्स्ट आ जाता है। अभी मैंने स्टॉक को सेल कर दिया, लेकिन ये पैसे मेरे बैंक अकाउंट में नहीं जाएंगे, ये कहाँ पे आएंगे वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए प्रोफाइल आइकन पे टैप करना, अपने फंड्स पे टैप करना, यहाँ पे आएंगे ये फंड। अभी 79 शो हो रहा है, जो भी प्रॉफिट उसका होगा ना वो यहाँ पे शो होगा, यहाँ पे आ जाएगा ऐड होके। ये देखिए वो रिफ्रेश किया मैंने, वो आ गया है, ठीक है। अभी ये विड्रॉ नहीं होगा, अभी सेटल होगा कल, कल या परसों मैं इसको विड्रॉ कर सकता हूँ। अभी एक बार ये आपके trading account में पैसे आते हैं, देखिए बैंक अकाउंट में नहीं भेजे जाते। अभी आपको इनको बैंक अकाउंट में भेजना है तो यहाँ पे लिखा हुआ है विड्रॉ, यहाँ पे टैप करो और जितने पैसे एज ऑफ now देखिए 79 में विड्रॉ कर सकता हूँ। जितने भी सेल किए होते हैं ना वो सेटलमेंट का टाइम होता है टी प्लस वन, मतलब आज एग्जिट किया है तो एक मतलब परसों आ जाते हैं आपके अकाउंट में पैसे, उसके बाद आपने बैंक अकाउंट में वापस भेज लो, ठीक है। अभी जैसे यहाँ पे आप टैप कर देना, जितना भी अमाउंट आप करना चाहते हो विड्रॉ यहाँ पे शो होगा, वो टैप करने के बाद कंटिन्यू पे दबाना, फिर वेरीफाई कर लेना कि आपको बताया जाएगा कि इस बैंक अकाउंट में पैसे भेजे जाएंगे। आपने देख लेना कि मेरा ही बैंक अकाउंट है, अगर सही है तो कंटिन्यू पे कंफर्म पे टैप कर देना। अभी आपकी देखिए विड्रॉ विड्रॉल रिक्वेस्ट प्लेस्ड, अभी आपके पैसे कल देखिए यहाँ पे टाइम भी आ जाता है, देखिए 15 तारीख को 1 बजे से पहले पहले मेरे अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। देखिए इतना ईजी होता है। यहाँ पे अगर आप लग रहा था कि मेरे पैसे कैसे वापस आने, आपको मैंने बता दिया इतना ईजी होता है, इतने ईजीली आप पैसे अपने वापस अपने बैंक अकाउंट में भेज सकते हो। इस रिक्वेस्ट को मैं कैंसिल कर रहा हूँ।
ये हो गया। अभी नेक्स्ट आते हैं हम, नेक्स्ट है हमारे पास कंसोल। अभी मैं वॉच लिस्ट में वापस जा रहा हूँ। अभी देखिए नेक्स्ट कंसोल में चलते हैं, मैं आपको थोड़ी और डिटेल बता देता हूँ। यहाँ पे हम टैप करेंगे अपने प्रोफाइल आइकन पे और नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा दिख रहा है कंसोल। कंसोल में Portfolio सेक्शन मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, उसमें आपको दिखता है सारा क्या चल रहा है अपना, कितने स्टॉक्स हमारे पास हैं, कितना इन्वेस्ट किया है, कितना हो चुका है, ठीक है, सब कुछ। ट्रेड बुक में दिखता है आपका कि क्या क्या ट्रेड्स आपने डाली हुई हैं, ठीक है। आपको पता नहीं है कि कब कब कौन सी ट्रेड डाली थी, तो ट्रेड बुक में जाके कर सकते हो। प्रॉफिट एंड लॉस, जब आप टैक्स पे करते हो, जब आपने प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट जिससे एग्जिट कर लिया वो दिखनी है, वो पी एन में दिखता है। टैक्स स्टेटमेंट भी आपको जब टैक्स भरना होता है तब दिखता है। गिफ्ट स्टॉक आपके लिए नहीं है ऑब्वियसली, लेकिन इसको मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि मान लीजिए आपके कोई दोस्त हैं, आप उनको स्टॉक, उनका Demat account आपको पता है तो आप उनको स्टॉक्स गिफ्ट कर सकते हो, ठीक है। मान लीजिए अभी जैसे मेरे पास गोल्ड बीज थे फिफ्टी, तो मैं चाहूँ तो उनमें दस पाँच जितने चाहूँ उनको गिफ्ट कर सकता हूँ, ठीक है। जैसे आप बर्थडे पे गिफ्ट देते हो ना, कुछ लोग स्टॉक्स गिफ्ट कर देते हैं इन्वेस्टर्स, ठीक है, ये उनके लिए। फैमिली सेक्शन में क्या होता है, आपके फैमिली मेंबर्स के और भी अकाउंट है Zerodha में, तो आप यहाँ पे उनको लिंक करके अपने अंडर मैनेज कर सकते हो। ये होता है कंसोल में ऑप्शंस, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं हम ipo. अभी देखिए, अभी नेक्स्ट देखिए, आपको मैंने बता दिया स्टॉक्स बाय कैसे करने, सेल कैसे करने, पैसे कैसे ऐड करने, वो पैसे जो प्रॉफिट बुक कर लिया वो वापस बैंक में कैसे भेजने। आपका इन्वेस्टमेंट वाला पहला पार्ट क्लियर हो गया। अभी सेकंड पार्ट पे आते हैं कि हमने इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, जैसे कोई कंपनी नहीं आ रही होती है, ipo लॉन्च करती है, उसमें कैसे पार्टिसिपेट करना है, ठीक है। उसके लिए आप जाते हो ऑर्डर सेक्शन में और आपको ऊपर दिखता है यहाँ पे ipo. देखिए पहले नंबर पे फोर्थ ऑप्शन है ipo, इसको कहते हैं initial public offering. IPO section में जाओगे तो यहाँ पे आपको सारे एक्टिव आईपीओस दिखते हैं जो लॉन्च हो रहे हुए हैं और उन पे आप पार्टिसिपेट करना चाहो तो कर सकते हो। मान लीजिए ये अभी इस टाइम जो बाकी देखिए क्लोज हो चुके हैं सारे, एक एक्टिव है, ये कोई Agarwal L F Agarwal Agarwal fall Agarwal float glass India limited करके ये कंपनी है, ये लॉन्च हो रही है, ठीक है। इसका ipo का प्राइस यहाँ पे हम टैप कर सकते हैं और यहाँ पे डिटेल देख सकते हैं। देखिए मिनिमम क्वांटिटी तीन हज़ार, इनका जो ipo का रेंज होगा, जो लॉन्च होगा वो फोर्टी टू रुपीज़ पे होगा और इनकी जो डेट है, कितनी डेट तक आप अप्लाई कर सकते हो, दस तारीख को ये शुरू हुआ था, पंद्रह तारीख तक, पंद्रह फरवरी तक ये ipo एक्टिव है, आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। ऐसे करके अप्लाई पे टैप करके आप अप्लाई कर सकते हो ipo को। इसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको मैं डिटेल में लिंक ऐड कर दूंगा, वो वीडियो देख लेना। देखिए बहुत लंबा हो जाएगा। ipo का मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, एक्सप्लेन देखना है, डिटेल में देखना है कि कैसे ipo अप्लाई करना है, उसमें आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अभी नेक्स्ट आ गया, ipo के बाद आ गया हमारे पास ETF equity traded fund में कैसे इन्वेस्टमेंट करना है मैं अभी नेक्स्ट वो बता रहा हूँ आपको, ठीक है। इक्विटी ट्रेडेड फंड क्या होते हैं, जैसे निफ्टी बीज होते हैं। ये क्या होता है निफ्टी, अगर आपको नहीं पता है, निफ्टी जैसे होता है ना, निफ्टी हमारा इंडेक्स है, इसमें फिफ्टी कंपनी है और ये फिफ्टी कंपनी को बाय, निफ्टी को डायरेक्टली हम बाय नहीं कर सकते, इसीलिए निफ्टी बीज होते हैं। ये निफ्टी बीज क्या करते हैं, जैसी निफ्टी की परफॉर्मेंस होगी, निफ्टी ऊपर जा रहा है तो ये निफ्टी बीज का प्राइस ऊपर जाएगा, निफ्टी बीज नीचे आ रहे हैं तो निफ्टी बीज का प्राइस नीचे जाएगा। तो अगर आप निफ्टी फिफ्टी में इन्वेस्ट करना चाहते हो, उसमें टॉप फिफ्टी कंपनीज होती है, भारत की टॉप फिफ्टी कंपनी होती है, अगर आप उनमें इन्वेस्ट करना चाहते हो तो सिंपली आप निफ्टी बीस जैसे शेयर्स को बाय, जो अपने ETF equity traded funds होते हैं उनको बाय कर सकते हो। उसका मतलब होता है कि निफ्टी ऊपर जाएगा आप भी प्रॉफिट अर्न करोगे, निफ्टी नीचे जाएगा आपको लॉस होगा, ठीक है। ये सबसे अच्छा होता है जिनको स्टॉक मार्केट की कम नॉलेज है ना, वो सिंपली निफ्टी फिफ्टी के शेयर्स में बाय ईटीएफ में अगर इन्वेस्टमेंट करना शुरू करते हैं ना, बहुत ही अच्छा रहता है। निफ्टी फिफ्टी का मतलब है कि भारत की टॉप फिफ्टी कंपनी में आप इन्वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। तो ये भी बहुत अच्छे होते हैं उनके लिए। यहाँ पे निफ्टी बीस कैसे बाय करने, ये देखिए मैंने ऐड किए हुए हैं, लेकिन मैं दोबारा से बताता हूँ। यहाँ पे आप सर्च करोगे निफ्टी, ये देखिए निफ्टी बीस आ गए, अलग अलग कंपनीज हो गए होते हैं। मैं यहाँ पे निफ्टी बीस बीस हमारा जो ये आ रहा है निपोन का, इसको मैं ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। ऐसे और भी होते हैं, एच डी एफ सी का निफ्टी फिफ्टी है, एस बी आई का निफ्टी फिफ्टी है, आई सी आई सी का निफ्टी फिफ्टी है, ये निपोन का हमने ऐड किया है। कोई भी कर सकते हो, डेमो पर्पज़ के लिए मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ। ये निफ्टी फिफ्टी क्या होते हैं कि निफ्टी की परफॉर्मेंस को ट्रैक करते हैं, निफ्टी ऊपर, ये इनका प्राइस ऊपर। देखिए आज एक रुपये फिफ्टी टू पैसे ऊपर गया है ये, ठीक है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक इन्वेस्टमेंट एडवाइस देना चाहूँगा। अगर आप बिल्कुल नए ट्रेडर हो, आई मीन इन्वेस्टर हो, तो सीधा निफ्टी बीस जैसे इक्विटी ट्रेडेड फंड्स में अगर आप इन्वेस्ट करोगे वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। सिर्फ एक सजेशन है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे निफ्टी का मतलब है कि आप डायरेक्टली इंडिया की इकोनॉमी पे बेट कर रहे हो, मतलब वहाँ पे पैसे लगा रहे हो। इन फ्यूचर अगर आपको लग रहा है, जो कि सर्टन है कि इंडिया की इकोनॉमी ग्रोथ करेगी इन फ्यूचर, तो आप निफ्टी फिफ्टी जैसे इंडेक्स पे अगर बाय करते हो, इसके इक्विटी ट्रेडेड फंड जैसे मैंने आपको शो किया है यहाँ पे स्क्रीन पे निफ्टी बीस, ऐसे फंड्स को बाय करते हो तो आप सीधा इंडियन इकोनॉमी पे अपना पैसा लगा रहे होते हो, ठीक है। लेकिन जब इंडिविजुअली किसी स्टॉक पे कर रहे होते हो इन्वेस्टमेंट, तो वो स्टॉक इंडिविजुअली ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी आ सकता है, लेकिन इंडिया की इकोनॉमी तो ऊपर नीचे करते करते ऐसे ऐसे ऊपर ही जिगजैग मोशन में ऊपर को ही जाएगी ना। तो ये अगर आप निफ्टी बीस जैसे इक्विटी ट्रेडर फंड में इन्वेस्टमेंट करना शुरू करते हो तो ये ज़्यादा सेफ होता है। और as of now I think fourteen percent का रिटर्न चल रहा है निफ्टी बीस में, ठीक है। तो इन फ्यूचर आप एक अच्छा वेल्थ एक्यूमुलेट कर सकते हो सेफ्टी के साथ। निफ्टी फिफ्टी में क्या होता है, मान लीजिए कोई कंपनी अच्छा काम नहीं कर रही है, उसके शेयर गिर रहे हैं, तो निफ्टी फिफ्टी में से वो कंपनी निकल जाती है और अच्छी परफॉर्मेंस करने वाली कंपनी उसको रिप्लेस कर देती है। ये फ़ायदा होता है निफ्टी फिफ्टी में इन्वेस्टमेंट करने का, ठीक है, जो ETF trader, equity traded funds होते हैं। यहाँ पे मैंने निफ्टी बीज आपको एक एग्जांपल दी है, ये निपोन का है, एसबीआई का भी होता है, एचडीएफसी का भी होता है, आईसीआईसीआई का भी होता है। जो भी कंपनी आपको अच्छी लगती है उसके ईटीएफ आप चूज कर सकते हो। ईटीएफ को बाय कैसे करना है, सिंपल है, यहाँ पे टैप करो, जैसे मैंने आपको स्टॉक का बताया सिंपल वही है प्रोसेस। जैसे इसका प्राइस 195.98 चल रहा है, बाय पे टैप करो, क्वांटिटी एंटर करो, मार्केट पे एंटर करना है, लिमिट पे एंटर करना है, वो डिसाइड करो, लॉन्ग टर्म रखना है और उसके बाद स्वाइप करो, आपका ईटीएफ बाय हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हम नेक्स्ट आते हैं कि म्यूचुअल फंड में कैसे इन्वेस्ट करना है। देखिए न्यू इन्वेस्टर जो होते हैं ज़्यादा सेफ यही मानते हैं कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर लेते हैं क्योंकि वहाँ पे आपके पास एक फंड मैनेजर होता है। लेकिन आपको हमेशा अच्छे म्यूचुअल फंड चूज़ करने में भी प्रॉब्लम होता है, ठीक है। इसीलिए अगर आप म्यूचुअल फंड चूज़ कर रहे हो तो हमेशा ध्यान रखना अपनी नीड के अकॉर्डिंग ही म्यूचुअल फंड अपना चूज़ करना, ठीक है। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि निफ्टी फिफ्टी जैसे, सॉरी, म्यूचुअल फंड में कैसे आपने इन्वेस्टमेंट करना है। शेयर में आपको इन्वेस्टमेंट करना आ गया, ipo किसी कंपनी का लॉन्च करना आ रहा हो आपको वो भी आ गया। नंबर दो पे इक्विटी ट्रेडेड फंड में कैसे करना है वो भी आ गया, ठीक है। उसके बाद और कौन सा रह गया, हाँ अभी हमारे पास नेक्स्ट आ रहा है म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल फंड में कैसे करना है उसके लिए हमें ज़ेरोधा की ही एक और ऐप है कॉइन। आपको देखिए सेपरेट अकाउंट नहीं ओपन करना, सिर्फ उन्होंने एक म्यूचुअल फंड के लिए एक सेपरेट ऐप दे दी है कि जो म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर है, जो सिर्फ म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए एक सेपरेट ऐप है, वहाँ पे हर तरह के म्यूचुअल फंड आपको मिल जाते हैं। उसके लिए आप प्ले स्टोर में जाओगे और यहाँ पे सर्च करना है आपने ज़ेरोधा कॉइन, ठीक है। ये देखिए कॉइन बाय ज़ेरोधा, नीचे ज़ेरोधा लिखा हुआ ना, आपने ये ऑफिशियल ऐप को इंस्टॉल कर लेना है, ज़ेरोधा की है, इसको ओपन करना। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आपने म्यूचुअल फंड ऐप को इंस्टॉल कर लिया, उसके बाद आपने लॉगिन करना है और आपको इसको ऑथराइज कर देना है, ठीक है। फर्स्ट टाइम आपको ऑथराइज करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये है म्यूचुअल फंड ऐप ज़ेरोधा की ऑफिशियल। देखिए उनकी जो ट्रेडिंग ऐप है वो सेपरेट है, ये जो म्यूचुअल फंड की ऐप है ये सेपरेट है। उन्होंने क्या किया है कि जैसे कुछ इन्वेस्टर्स होते हैं सिर्फ म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं, इसीलिए ये सेपरेट ऐप है, इसमें सेपरेट फंड्स ऐड करने पड़ते हैं म्यूचुअल फंड बाय करने के लिए। अभी यहाँ पे देखिए तीन हज़ार तरह के म्यूचुअल फंड स्कीम्स आप यहाँ पे बाय कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखिए इन्होंने एक पहले से ऑप्शन दिए हुए हैं आपकी नीड के अकॉर्डिंग, सेव टैक्सेस, मतलब इसमें अगर टैप करेंगे यहाँ पे जो फंड्स दिख रहे हैं ना, जो म्यूचुअल फंड दिख रहे हैं, ये वो होंगे जो आपके टैक्स सेविंग में आपकी हेल्प करेंगे। जो टैक्स सेविंग म्यूचुअल फंड होते हैं उनमें तीन साल का लॉक इन पीरियड होता है, तीन साल से पहले आप एग्जिट नहीं कर सकते, ठीक है।
उसके बाद आते हैं लो कॉस्ट इंडेक्स फंड्स आते हैं, स्मार्ट बीटा फंड्स आ गए, इक्विटी प्लस डेप्ट फंड आ गए। इक्विटी प्लस डेप्ट फंड मतलब आधा थोड़ा परसेंटेज आपका इक्विटी मार्केट में शेयर्स में लगता है, बाकी गवर्नमेंट बॉन्ड्स में लगता है, जिससे आपको एक सिक्योरिटी मिल जाती है। उसके बाद देखिए अल्टरनेटिव टू बैंक एफडीज, मतलब जो लोग फिक्स्ड डिपॉजिट से ज़्यादा रिटर्न चाहते हैं लेकिन रिस्क नहीं लेना चाहते, ये फंड्स उनके लिए होते हैं कि जो फिक्स्ड डिपॉजिट से ज़्यादा रिटर्न देगी लेकिन सेफ होगी, ठीक है, ये फंड्स उनके लिए। इसके अलावा यहाँ पे देखिए तीन हज़ार तीन हज़ार तरह के म्यूचुअल फंड स्कीम्स मिलती हैं, H D F C, S B I, P N B, कोई भी एक्सिस हो, कोई भी कंपनी हो जो म्यूचुअल फंड प्रोवाइड करती है, एसेट मैनेजमेंट कंपनी कोई भी है, यहाँ पे उपलब्ध होती है। आपने सिंपली उस कंपनी का नाम सर्च कर लेना है या म्यूचुअल फंड स्कीम सर्च कर लेनी है जिसमें आप इन्वेस्ट करना चाहते हो। यहाँ पे देखिए ये सारे पहले से ही आगे, इनमें से आप किसी को चूज़ कर सकते हो, ठीक है, या सिंपली आप यहाँ पे सर्च पे टैप करके उस स्कीम को, जैसे मैं सर्च करता हूँ एच डी एफ सी, और यहाँ पे देखिए एच डी एफ सी के सारे फंड आ गए। यहाँ पे मैं क्लैरिफाई कर दूँ, ये इसको मैं रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ, ऐसे बाय मत कर लेना, डेमो पर्पज़ के लिए रैंडमली मैंने ये पिक किया है, ठीक है। तो कोई भी हम चूज़ कर लेते हैं, मान लीजिए मैंने इस ये फंड बाय करना है, इस पर टैप करो। देखिए इस फंड का अभी एक का प्राइस चल रहा है thirty three point three seven one, ठीक है, और इसका तीन साल का जो रिटर्न आ रहा है six point two two percent आ रहा है, ठीक है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट इसमें हंड्रेड रुपीज़ इन्वेस्ट किया जा सकता है। एग्जिट लोड वन परसेंट मिलेगा कर होगा आपका, एक्सपेंस रेशो आपको बताई गई है। यहाँ पे इसको बाय करना है, सिंपली यहाँ पे बाय पे टैप करो। इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना बाय करना चाहते हो, हज़ार की कितनी इन्वेस्टमेंट करना है, हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, आपकी अकॉर्डिंग आपने यहाँ पे अमाउंट एंटर कर देना है और उसके बाद बाय पे टैप करके इन्वेस्ट कर दो, आपका म्यूचुअल फंड स्कीम बाय हो जाएगा। बाय के बाद होम पे जाओगे तो ऐसे देखिए यहाँ पे मैंने म्यूचुअल फंड स्कीम में इन्वेस्ट किया हुआ है, तो यहाँ पे मेरा Portfolio, जैसे उधर ज़ेरोधा की जो काइट ऐप पे हमारा Portfolio दिख रहा था ऐसा दिख रहा है। यहाँ पे देखिए इन्वेस्टेड एट्टी फोर थाउजेंड नाइन्टी मतलब पॉइंट नाइन नाइन के, ठीक है, कितना हो गया चौरासी हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, ठीक है। और इस पर करंट कितना वैल्यू हो रहा है देखिए चौरासी हज़ार नौ सौ sorry eighty nine thousand two hundred ten, ठीक है, टू हंड्रेड टेन रुपीज़ का वैल्यू है इस टाइम इसका, मतलब फोर पॉइंट नाइन सेवन परसेंट का रिटर्न मिला है मुझे, तो जो प्रॉफिट हुआ है फोर पॉइंट बत्तालीस सौ बीस रुपये हुआ है। इस पर टैप करेंगे तो सारी म्यूचुअल फंड स्कीम्स जिसमें आपने इन्वेस्ट किया होता है वो सारी यहाँ पे शो हो जाती हैं ऐसे, ठीक है। ये मैंने टैक्स सेविंग फंड्स सेलेक्ट किए हुए थे, ठीक है। वो ऐसे आपने इन्वेस्ट कर लेना होता है। अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हो सिंपली यहाँ पे डिस्कवर पे टैप करो, म्यूचुअल फंड स्कीम जिसमें भी आप बाय करना चाहते हो, जो भी म्यूचुअल फंड स्कीम बाय करना चाहते हो उसको सर्च करो, उसमें इन्वेस्टमेंट अमाउंट लिखा होता है। जैसे इक्विटी में टैप करके एनी पे या ऐसे रैंडमली सेलेक्ट कर दिया है मैंने। यहाँ पे देखिए क्लियरली दिख जाता है आपको कि इसका तीन साल का रिटर्न ग्यारह परसेंट इलेवन पॉइंट सिक्स परसेंट आया है, इसमें मिनिमम पाँच हज़ार पे इन्वेस्ट किए जा सकते हैं, एग्जिट लोड वन परसेंट है, सारा चीज़ें आपको दिख जाती है। जो फंड आपको अच्छा लगता है बाय पे टैप करो। और इसी तरह एसआईपी भी कर सकते हो। यहाँ पे एक चीज़ मैं बता दूँ, अगर डिटेल में जानना है, one by one each step जानना है, तो इस पर भी सेपरेट वीडियो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको सारे वीडियोस मिलेंगे। डिस्क्रिप्शन सेक्शन में mutual how to invest in mutual fund का एक लिंक होगा वीडियो का, वो देख लेना, उस पर मैं डिटेल में मैंने बताया, ठीक है। अभी ये वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, इसी वजह से मैं आपको ब्रीफली बता रहा हूँ, सिर्फ आइडिया दे रहा हूँ। आइडिया की सिंपल है, देखिए बाय करना है, पैसे ऐड करने हैं और बाय कर लेना है। फिर भी और डिटेल में जानना है तो इसके सेपरेट वीडियोस, हर टॉपिक पे सेपरेट वीडियो भी है, आप वो भी देख सकते हो, ठीक है, नीचे होगा। अगर आप एसआईपी करना चाहते हो हर महीने, देखिए आप सैलरीड पर्सन हो, हर महीने कुछ अमाउंट आप invest S I P systematic investment planning करना चाहते हो, तो उस पे भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है। एसआईपी करना है तो वो कैसे करना है यहाँ पे, उसके लिए आप वो भी देख लेना। एसआईपी मतलब जब आप यहाँ पे आप एसआईपी सेट कर दोगे ना, तो ऑटोमेटिकली हर महीने आपसे आपके अकाउंट से उतने, मान लीजिए तीन हज़ार की एसआईपी की तीन हज़ार कट जाया करेंगे, और जो भी फंड आपने सेलेक्ट किए होंगे उतने अमाउंट के वो फंड आपके बाय होके यहाँ पे Portfolio में यहाँ पे ऐड होते रहेंगे, ठीक है। एसआईपी भी कर सकते हो। एसआईपी कैसे करना है उसका वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में है, वहाँ पे क्लिक करो, वो वीडियो देखो और एसआईपी भी सेट कर सकते हो आप, ठीक है। अभी नेक्स्ट हमारे पास रह गया है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स। उसके लिए हमें डेस्कटॉप ऐप पे जाना चाहिए पड़ेगा, क्योंकि पहले यहाँ पे ऑप्शन आता था S V G sovereign gold bonds और गवर्नमेंट स्कीम्स बॉन्ड का, लेकिन अभी वो ऑप्शन यहाँ पे नहीं आ रहा है। शायद ऐप अभी अपडेट हुआ है, शायद उसके लिए यहाँ से वो ऑप्शन गायब हो गया है। इसीलिए मुझे आपको डेस्कटॉप ऐप वेबसाइट पे बताना पड़ेगा कि वो कैसे हम इक्विटी करेंगे, ठीक है। I mean sovereign gold bonds में और गवर्नमेंट बॉन्ड्स में कैसे इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है, वो मैं आपको वेबसाइट पे बता देता हूँ। एज ऑफ now app में वो ऑप्शन नहीं मिल रहा है मुझे, तो उसके लिए यहाँ पे मैंने लॉगिन किया हुआ है और अभी मैं जाऊँगा कोइन ऐप पे, कोइन वाली कोइन ज़ेरोधा पे जाएंगे। यहाँ पे देखिए ये कोइन ऐप है, इसमें मैं लॉगिन कर लूँगा। ऐसे ही आपने देखिए coin dot Zerodha dot com पे जाना है, इसको आपने लॉगिन कर लेना है। देखिए ये भी मैं आपको मोबाइल पे बताता, लेकिन जैसे मैंने बताया कि उस पर ये ऑप्शन एज ऑफ now नहीं, नहीं दिख रहा है। शायद जो अपडेट होती है ना ऐप, तब कुछ बार ऐसा हो जाता है, और जब ऑप्शन आ जाएगा आपको वहाँ पे सिंपल दिखेगा, जैसे यहाँ पे मैं बता रहा हूँ वैसे ही ऐप पे दिखना है आपको, ठीक है। ऐसा डैशबोर्ड दिखेगा, आपने यहाँ पे डैशबोर्ड पे टैप करना है और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है E T F, equity traded fund and S G B.
सोवरेन गोल्ड बॉन्ड्स, ठीक है, इस पर आप टैप कर सकते हो। सोवरेन गोल्ड बॉन्ड्स आपको पता है कि एक बार आप जब बाय करते हो तो गोल्ड का जो प्राइस बढ़ता है उसके साथ साथ आपको एक्स्ट्रा 2.5% या जितने भी रिटर्न आपने सिलेक्ट किए होते हैं वो एक्स्ट्रा आपको इन्वेस्टमेंट अमाउंट पे मिलते हैं। इसीलिए लोग प्रीफर करते हैं सोवरेन गोल्ड बॉन्ड पे इन्वेस्ट करना। एज ऑफ नाउ देखिए कोई भी सोवरेन गोल्ड बॉन्ड ओपन नहीं है। अगर ओपन होता तो यहाँ पे दिखता सिंपल, मैंने जैसे आपको म्यूचुअल फंड में बताया ना वैसे ही यहाँ पे होना था, सिर्फ बाय का ऑप्शन आना है, बाय करो। जितनी मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट होती है इसमें शायद 5000 होती है, जितनी भी होगी उतना आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा मिनिमम। इसी तरह ईटीएफ अगर कोई ओपन होगा तो यहाँ पे दिखता है, ठीक है। अभी मैं सोवरेन गोल्ड बॉन्ड अगर आपने देखना है कि अभी नेक्स्ट कब आएगा, उसके लिए देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है चेकआउट कि कब आएगा नेक्स्ट। यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हो कि नेक्स्ट जो बॉन्ड अभी आना है वो कब आना है। अपकमिंग इश्यूज देखिए अभी आएंगे जो 2023 की सीरीज़ के आएंगे ना, ये आएगा 6 मार्च को ओपन होगा और 10 मार्च को ये बंद हो जाएगा। मतलब जो नेक्स्ट एसवीजी में जो इन्वेस्टमेंट का मौका है वो है 6 तारीख से लेके 10 तारीख तक, ठीक है। छः से तारीख से लेके 10 तारीख के बीच में ये एसवीजी बॉन्ड यहाँ पे आपको मिल जाएगा, आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ऐसे गोल्ड सोवरेन गोल्ड बॉन्ड्स में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। सो अगर आप गोल्ड में अगर गोल्ड में इन्वेस्ट करते हो ना सिर्फ रिटर्न्स लेने के लिए, तो उससे अच्छा ये होता है कि एसवीजी बॉन्ड्स लें। उसमें मेन क्या होता है, मेकिंग चार्जेस नहीं देने पड़ते, इसी तरह के एक्स्ट्रा जीएसटी ये कुछ नहीं देना पड़ता। जब आप यहाँ पे एसवीजी बॉन्ड बाय करते हो, गोल्ड का प्राइस जैसे बढ़ता है, इन आपको जब मान लीजिए आपने चालीस हज़ार का आज लिया, मान लीजिए पचास हज़ार का सोना चल रहा है आज और आपने एसवीजी ले लिया, कल को साठ हज़ार का होगा तो आप एग्जिट करोगे साठ हज़ार पे, तो आपको एसवीजी पे साठ हज़ार के हिसाब से रिटर्न मिलेंगे। प्लस जब तक आप होल्ड करके रखोगे 2.5% रिटर्न्स भी मिलेंगे, ठीक है, वो गवर्नमेंट की स्कीम की तरफ की ओर से होता है। तो इसीलिए ज़्यादा लोग जो गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं वो करते हैं एसवीजी में, क्योंकि इसमें आपको डबल बेनिफिट मिलता है। प्लस क्या है, पहला कि गोल्ड सोने के रेट बढ़ेगा तो आपके एसवीजी का भी रेट बढ़ेगा, प्लस जब एग्जिट करो आपको 2.5% रिटर्न भी मिलते हैं, ठीक है। ये जो रिटर्न्स होते हैं, इंटरेस्ट रेट होता है, चेंज होता रहता है, लेकिन 2.55% के करीब होता है, ठीक है। ओके, तो मैंने आपको बता दिया एसवीजी में कैसे करना है, इक्विटी ट्रेडेड फंड में कैसे करना है। सो दैट इज़ इट. अभी हमारा जो सारे का सारा मैंने आपको बता दिया है। अभी इस वीडियो को देखने के बाद मुझे यकीन है कि आपको हर एक इन्वेस्टमेंट इन इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्ट करना आ जाएगा। पहले नंबर पे शेयर बाय करने हैं, अभी आप दूसरों को भी गाइड कर सकते हो। अगर आपने शेयर बाय करने हैं, आपको पता है कि शेयर कैसे बाय करने हैं। अगर कोई पूछ रहा है कि म्यूचुअल फंड में कैसे इन्वेस्टमेंट करना है, अभी आप ये भी जानते हो कि म्यूचुअल फंड में कैसे इन्वेस्ट करना है। अभी मान लीजिए आप सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट ना करना चाहते हो, वो भी मैंने आपको बता दिया कैसे करना है। इक्विटी ट्रेडेड फंड जैसे मैंने बताया निफ्टी फिफ्टी जैसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना है, जो इक्विटी ट्रेडेड फंड में इन्वेस्टमेंट करना है डायरेक्टली, जिसमें आप इंडिया की इकोनॉमी पे बेट कर रहे होते हो, वो कैसे करना है आपको वो भी आ गया है। तो अभी आप एक कंप्लीट इन्वेस्टर बन चुके हो। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। मैंने पूरा एफर्ट किया है कि आपको डिटेल में बताया जाए, कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में रहे। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगा। अभी नेक्स्ट वीडियो का वेट करना, पार्ट थ्री वीडियो आएगा इन्वेस्टमेंट सीरीज़ का, उसमें हम देखेंगे कि ट्रेडिंग कैसे करनी है, इंट्राडे ट्रेडिंग और दूसरे ट्रेडिंग, स्विंग ट्रेडिंग कैसे करनी है, वो सारे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। उस वीडियो को शायद मैं दो पार्ट फर्दर दो पार्ट में डिवाइड कर दूं, जिसमें एक पार्ट में हम इंट्राडे कवर करेंगे, दूसरे पार्ट में हम ट्रेडिंग कवर करेंगे। ट्रेडिंग मतलब कि स्विंग ट्रेडिंग और दूसरे ट्रेडिंग स्टाइल्स को हम फॉलो करेंगे। तो मैं ये भी कोशिश कर रहा हूँ कि अभी इस सीरीज़ को शायद पांच पार्ट में करूँ। पहला मैंने आपको बेसिक बताया था, दूसरा आज का डिटेल था, तीसरा ट्रेडिंग पे इंट्राडे ट्रेडिंग पे होगा, फोर्थ ट्रेडिंग पे होगा जिसमें स्विंग ट्रेडिंग ये वो सारे बताऊंगा, और फिफ्थ मैं आपको कुछ ट्रेडिंग की स्ट्रेटजीज बताऊंगा जो बिगनर ट्रेडर अगर अप्लाई करेंगे तो बहुत ज़्यादा लॉसेज से बचेंगे, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो तो कैंडलस्टिक पैटर्न का कोर्स है हमारा यहाँ पे पड़ा हुआ, वो ज़रूर देखो, डिटेल में बताया हुआ, सब कुछ आपको समझ आ जाएगा। प्लस ऑप्शन ट्रेडिंग का कोर्स है वो भी कर लो। तो thank you very much for watching this video. अगले वीडियो के लिए तैयार रहना, आपको जल्दी वो वीडियो मिलेगा, उसमें मैं आपको बताऊंगा ट्रेडिंग कैसे करना है, इंट्राडे ट्रेडिंग और सारी दूसरे ट्रेडिंग स्टाइल्स आपको बताऊंगा, ठीक है। देखिए बहुत ज़्यादा लोग ये कहते हैं कि इंट्राडे ट्रेडिंग मत करो, ये बहुत सीरियस है, आई मीन बहुत रिस्की है। वो यस, ये रिस्की होती है, लेकिन आप इसको दिमाग से करो, अच्छे कॉन्शियस माइंड के साथ करो, प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ करो, तो कुछ भी गलत नहीं होता है इसमें, ठीक है। सो सिर्फ नए ट्रेडर कब फंसते हैं, जब वो एक बार प्रॉफिट देख लेते हैं, फिर वो लालच में लग जाते हैं, अपना सारा कैपिटल एक एक दिन में उड़ा देते हैं, तीन तीन महीने में भाग जाते हैं ट्रेड ट्रेडिंग से। तो वो नहीं करना है, वो नहीं करना है आपने। ट्रेडिंग सही से सीखने के लिए मेरा दूसरा चैनल है U S D I N R B करके, उसमें लाइव ट्रेडिंग के वीडियो मिलते हैं, उसमें फॉलो करना शुरू करो। मैं अपना बेस्ट एफर्ट करता हूँ कि आप रूल बेस्ड ट्रेडिंग सीखो उसमें, ठीक है। तो thank you very much for watching this video. आपको अगर वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। और अगर आपके कोई दूसरे दोस्त हैं जो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं लेकिन कर नहीं पा रहे, तो उनसे ये वीडियो भी शेयर कर देना। Thank you very much.